हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। बॉलीवुड में इन दिनों रीमेक्स का जमाना चल रहा है। आए दिन कोई ना कोई बॉलीवुड फिल्म की रीमेक की खबर सामने आ ही जाती है। हाल ही में ऐसा कहा गया कि फिल्म छुपके छुपके का रीमेक बनने जा रहा है, जिसमें विकी कौशल और राजकुमार राव मेन रोल में नजर आएंगे। और अब इसी के चलते एक और बॉलीवुड क्लासिक फिल्म के रीमेक की खबर सामने आ गई है। अगर रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है 1988 में बनी फिल्म शहंशाह का रीमेक बन सकता है। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन नजर आए थे। फिल्म के रीमेक की प्लानिंग काफी टाइम से चल रही है और फाइनली ऐसा बताया जा रहा है कि इस फिल्म का रीमेक बनने जा रहा है। वेल, इसके बाद अब बारी आती है कि इस फिल्म में कौन से हीरो को कास्ट किया जाएगा। वेल, बता दें कि मेकर्स की फर्स्ट चॉइस है none other than Ranveer Singh. Makers चाहते हैं कि ये फिल्म रणवीर सिंह करे। बॉलीवुड एक्टर akshay kumar की कई सारी मूवीज लाइंड अप है, जिनमें से एक मूवी है राम सेतु। इस फिल्म की अनाउंसमेंट कुछ समय पहले ही हुई थी और इस फिल्म के चलते akshay kumar को योगी के साथ एक मीटिंग करते हुए भी स्पॉट किया गया, जिसके पिक्चर्स सोशल मीडिया पर वायरल हो रही थी। बता दें अब इस फिल्म से एक नया अपडेट सामने आया है। कहा जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग 2021 के सेकेंड वीक से अयोध्या में शुरू हो जाएगी। इतना ही नहीं, इस फिल्म की रिलीज डेट भी तय हो चुकी है। ऐसा कहा जा रहा है कि ये फिल्म 2022 दिवाली में रिलीज हो सकती है। बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान एक ऐसे एक्टर हैं जिनकी काफी टाइम से फिल्मों में ग्रोथ नहीं हो रही थी। उनकी ग्रोथ जो है वो बॉलीवुड फिल्म्स में नजर नहीं आ रही थी, जिसके बाद उन्होंने ओटीटी प्लेटफॉर्म और डिजिटल लेन का जरिया पकड़ा। वो नजर आए सेक्रेड गेम्स में, जिसके बाद उनकी करियर फिर से पीक पर पहुंच गई। नेटफ्लिक्स का ये शो इतना ज्यादा पॉपुलर हो गया कि ये one of the most top shows में आता है अगर हम इंडियन शोज की बात करें तो वेब सीरीज में। लगता है कि सैफ अली खान ओटीटी प्लेटफॉर्म और डिजिटल प्लेटफॉर्म में काम करना कुछ ज्यादा ही पसंद कर रहे हैं, क्योंकि सैफ अली खान इसके अलावा दिल्ली वेब सीरीज में भी नजर आएंगे, दो अब तक इसका टाइटल जो है वो कंफर्म नहीं हुआ है। इसके अलावा सैफ अली खान का एक और डिजिटल प्रोजेक्ट है जिसका पोस्टर हाल ही में सामने आया है। इस प्रोजेक्ट का नाम है तांडव। इसके पोस्टर के साथ साथ इसका टीजर भी आउट हो चुका है जो काफी इंप्रेसिव लग रहा है। अगर हम बॉलीवुड में टॉप एक्टर्स की बात करें तो इस लिस्ट में विक्की कौशल का नाम भी शामिल है। विक्की कौशल काफी बिजी चल रहे हैं एज बैक टू बैक उनकी फिल्में लाइंड अप हैं। उनमें से एक है विक्की कौशल की one of the most anticipated film. ये फिल्म एक बायोपिक है और इन दिनों बायोपिक्स का जमाना चल रहा है बॉलीवुड में।
Vicky Kaushal करने जा रहे हैं सैम मानेकशॉ का बायोपिक। इस फिल्म की अनाउंसमेंट कुछ समय पहले हो गई थी। बता दें कि इस फिल्म के फर्स्ट चॉइस विक्की कौशल नहीं थे। जी हाँ, विक्की कौशल ने किसी और बड़े स्टार को रिप्लेस किया है इस फिल्म में। कहा जा रहा है कि इस फिल्म के लिए फर्स्ट चॉइस थे none other than Aamir Khan, लेकिन डेट इश्यूज की वजह से आमिर खान इस प्रोजेक्ट पर काम नहीं कर पाए, तब जाकर ये फिल्म विक्की कौशल के हाथ आई। विक्रांत मैसी एक ऐसे टैलेंटेड एक्टर माने जाता है जिन्होंने सीरियल से लेकर ओटीटी प्लेटफॉर्म से लेकर बॉलीवुड में पैर रखा और सबको अपने टैलेंट से इम्प्रेस कर दिया है, जिसकी वजह से अब उनके पास बैक टू बैक काम आ रहा है और उनकी एक अलग ही फैन फॉलोइंग बन चुकी है जो उनको बड़े-बड़े मूवीज में देखना पसंद कर रहे हैं। बात करें विक्रांत मैसी के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की तो विक्रांत मैसी हमें ढेर सारे फिल्मों में नजर आएंगे, जैसे कि कृति खरबंदा के साथ चौदह फेरे में, माना गरम में, यार जिगरी में, रीमेक ऑफ फॉरेंसिक रीमेक और हसीन दिलरुबा में। इस फिल्म में विक्रांत मैसी तापसी पन्नू के साथ नजर आएंगे। हाल ही में इसका एक पोस्टर सामने आया था। ये फिल्म एक थ्रिलर फिल्म बताई जा रही है। साउथ के सुपरस्टार प्रभास सिर्फ साउथ इंडिया में ही नहीं लेकिन ऑल ओवर द वर्ल्ड काफी फेमस है और प्रभास की एक अलग ही फैन फॉलोइंग बन चुकी है। इन दिनों प्रभास अपनी अपकमिंग फिल्म राधे श्याम की शूटिंग में बिजी चल रहे हैं। इस फिल्म में वो पूजा हेगड़े के साथ नजर आएंगे। इसी के साथ साथ प्रभास की और भी कई सारी मूवीज है जिसकी अनाउंसमेंट हो चुकी है, जिसके लिए फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। एक है उनकी फिल्म आदि पुरुष और दूसरी फिल्म जिसकी रिसेंटली अनाउंसमेंट हुई थी उसका नाम है सलार। बता दें कि प्रभास के जितने भी अपकमिंग प्रोजेक्ट सामने आ रहे हैं उसका बजट काफी ज्यादा हाई है। अगर हम हर एक फिल्म की बात करें तो ऐसा कहा जा रहा है कि प्रभास की अपकमिंग मूवीज जो हैं वो 700 करोड़ से भी ज्यादा बजट की हैं। बॉलीवुड में ऐसी कई सारी मूवीज बनी हैं जो एक बुक की अडेप्टेशन है। वहीं हाल ही में ऐसी खबर सामने आई थी कि अमिश त्रिपाठी की जो बुक है सुहेल देव, उसका एक बायोपिक बनने जा रहा है बॉलीवुड में और अगर ये फिल्म बनेगा तो काफी ह्यूज लेवल पर बनेगा। कुछ समय पहले ये भी कहा जा रहा था कि इस फिल्म में बॉलीवुड एक्टर akshay kumar नजर आएंगे, लेकिन अगर हम नए रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा कहा जा रहा है कि इस फिल्म में akshay kumar नजर नहीं आएंगे। akshay kumar ऑलरेडी काफी ज्यादा पैक्ड और बिजी है अपने अपकमिंग फिल्म्स के चलते। एज akshay kumar का जो स्केड्यूल है वो पूरी तरह से पैक्ड है और उनके पास बिल्कुल भी कोई डेट्स नहीं है इस फिल्म को देने के लिए। तो ऐसा कहा जा रहा है कि akshay kumar तो इस फिल्म का पार्ट नहीं हो पाएंगे। अब देखना यह है कि इस बायोपिक में कौन काम करता है।
बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान ने कुछ समय पहले अपनी अपकमिंग फ़िल्म आदि पुरुष को लेकर एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया था। उन्होंने बताया था कि आदि पुरुष जो है वो रामायण को एक अलग तरीके से जताएगा और साथ ही में उन्होंने अपने कैरेक्टर के बारे में भी कुछ ऐसी बात की थी जिसकी वजह से पब्लिक काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गई थी। बता दें कि इस फ़िल्म में सैफ अली खान रावण का किरदार निभाने जा रहे हैं और उन्होंने ऐसा कहा था कि इस फ़िल्म में रावण के किरदार को भी एक अलग तरीके से पेश करेंगे, एक अच्छे तरीके से पेश करेंगे, जिसके बाद पब्लिक का गुस्सा देखने को मिला था। इस सब के बाद जब सैफ अली खान को पता चला कि पब्लिक उनसे नाराज़ हो चुकी है तो सैफ अली खान ने पब्लिकली अपोलोजाइज भी किया था इस बात के लिए, लेकिन लगता है कि पब्लिक ने उनकी अपोलॉजी एक्सेप्ट नहीं की, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि किसी ने केस फ़ाइल कर दिया है अगेंस्ट सैफ अली खान उनके रिमार्क के लिए आदि पुरुष के चलते और रावण के चलते। कोरोना वायरस का कहर इस साल इंडिया में आया था और वहीं पूरी पब्लिक के साथ साथ बॉलीवुड स्टार्स को भी लॉकडाउन पीरियड सफ़र करना पड़ा, बिना कोई काम किए, बिना कोई शूटिंग किए। इसके चलते आए दिन बॉलीवुड स्टार्स का रिमार्क आता रहता है कि उनका लॉकडाउन एक्सपीरियंस कैसा था और उन्होंने क्या क्या एक्सपीरियंस किया। हाल ही में इसी के चलते बॉलीवुड एक्ट्रेस Sara Ali Khan ने भी अपने लॉकडाउन एक्सपीरियंस के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि वो नौ महीने तक घर में बंद थी और उन्होंने कोई काम नहीं किया, कोई शूटिंग नहीं की। इसी के चलते नौ महीने के चलते उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए कहा कि लॉकडाउन ने मुझे ये रियलाइज़ कराया कि मुझे हर सुबह अपनी माँ का चेहरा देखना और माँ के साथ उठना काफ़ी अच्छा लगता है। It makes me feel happy, ऐसा Sara Ali Khan ने कहा। बॉलीवुड एक्ट्रेस नुपुर सेनन का बर्थडे था और उन्होंने अपना बर्थडे फ़िलहाल टू के सेट्स पर बिताया। साथ ही में नुपुर सेनन ने ये कहा कि इससे अच्छा गिफ्ट मुझे नहीं मिल सकता था। फ़िलहाल वन लास्ट ईयर रिलीज़ हुआ था जो सुपर डुपर हिट हुआ। इसके सक्सेस के बाद अब फ़िलहाल टू बन रहा है। जैसे फ़िलहाल वन में akshay kumar और नुपुर सेनन नज़र आए थे, वैसे फ़िलहाल टू में यही स्टार कास्ट नज़र आएगी। हाल ही में फ़िलहाल के सेट से akshay kumar का एक लुक भी सामने आया। बता दें कि फ़िलहाल टू की शूटिंग दिल्ली में चल रही है। जब से फ़िलहाल वन रिलीज़ हुई थी, तब से नुपुर सेनन की बॉलीवुड में डेब्यू की भी बात चल रही है, लेकिन अब तक नुपुर सेनन की मूवीज़ की कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है।
आज के लिए इतना ही। लेटेस्ट bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.